बकरी एक पालतू पशु है जिसे दूध तथा मांस के लिए पाला जाता है। इसके साथ ही इससे रेशा, चर्म, खाद एवं बाल प्राप्त होता है। यानी सीधे शब्दों में कहा जाए तो बकरी को हर हाल में लाभदायक ही माना जाता है और इसी कारण सामान्यतः बकरी स्वतंत्र आत्मा, साहस, प्रजनन क्षमता, भाग्य, जीवन, शक्ति, खोज, शांत मन, अन्वेषण, संतुलन, अंतर्ज्ञान और आशा का प्रतिनिधित्व करती है। और इसी कारण यह भी कहा जाता है कि बकरी अगर सपने में दिखाई देती है तो वह आपके भविष्य की बिल्कुल सटीक भविष्यवाणी करती है। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि सपने में बकरी दिखाई देती है तो उसका क्या अर्थ होता है, तो स्वागत है आपका हिंदी ग्रंथ चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम बकरी से जुड़े सभी सपनों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर साधारण अर्थ की बात की जाए तो सपने में बकरी का दिखाई देना एक शुभ सपना माना जाता है और यह सपना धन संपदा, स्वास्थ्य में सुधार, भाग्य वृद्धि की ओर इशारा करता है। साथ ही यह सपना यह भी बताता है कि आने वाले दिनों में आप छोटी छोटी बचत करके बहुत सारा पैसा इकट्ठा कर लेंगे। दोस्तों, आप अपने सपने में किसी बकरी को देखते हैं और वो बकरी सपने में आपके आसपास उछल कूद कर रही है तो इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपके आर्थिक मामलों में काफी उतार चढ़ाव हो सकता है। ऐसा सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आपका निवेश डूब सकता है। तो ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को निवेश को करते समय ध्यान देना चाहिए। सपने में किसी बकरी को जुगाई करते हुए देखना एक शुभ सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपके घर होने वाली फसल बहुत अच्छी होगी। पर सपने में अगर बकरी हरे पत्ते को चबा रही हो तो यह सपना एक अशुभ सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपकी फसल बर्बाद हो सकती है। सपने में आप देखते हैं कि कोई बकरी आपका पीछा कर रही है तो यह सपना भी एक अशुभ सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आप किसी मुसीबत में फंसने वाले हैं और उस मुसीबत के कारण आपको धन की हानि होगी। सपने में आप किसी बकरी को दूध देते हुए देखते हैं तो यह एक शुभ सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले जीवन में अचल संपत्ति में बढ़ोतरी होने की ओर इशारा करता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को भगवान कुबेर की आराधना करनी चाहिए। सपने में किसी जंगली बकरी को देखना आने वाले जीवन में आशा और उत्साह का संकेत माना जाता है। साथ ही यह सपना परिवारजनों के लाभ से बढ़ने वाले साहस की ओर भी इशारा करता है। सपने में किसी काली बकरी को देखना एक अशुभ सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आने वाले समय में आप किसी बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हैं और उस मुसीबत के कारण आपके व्यापार पर बहुत ज्यादा असर होने वाला है। दोस्तों, सपने में किसी नॉर्मल बकरी देखने के मुकाबले दूध जैसी सफेद बकरी को देखना एक शुभ सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले समय में अच्छे स्वास्थ्य, धन दौलत, सौभाग्य और पारिवारिक कल्याण की ओर इशारा करता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को भगवान कृष्ण की उपासना करनी चाहिए ताकि सपने के अच्छे प्रभाव को बढ़ाया जा सके।
दोस्तों, सपने में आप किसी बकरी को अपने बच्चे के साथ देखते हैं तो यह सपना आपके लिए एक प्रकार का शुभ संकेत माना जाता है। यह सपना बताता है कि आने वाले दिनों में कोई आपकी सहायता करने वाला है और वो आपका बहुत ही ध्यान रखने वाला है। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो यह सपना पदोन्नति की ओर इशारा करता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को शिवलिंग पर दूध चढ़ाना चाहिए। अगर आप पुरुष हैं और आप देखते हैं कि आप सपने में किसी बकरी का दूध पी रहे हैं तो यह एक अशुभ सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले समय में होने वाले शारीरिक कष्ट की ओर इशारा करता है। पर अगर आप कोई महिला हैं और आप देखती हैं आप बकरी का दूध पी रही हैं तो यह एक शुभ सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले दिनों में महिला की जल्दी जल्दी शादी हो जाएगी और उसको एक धनवान पति मिलेगा। और अगर महिला पहले से शादीशुदा है तो यह पति के व्यापार में बढ़ोतरी की ओर इशारा करता है। दोस्तों, सपने में बहुत सारी बकरियों को घास चरते हुए देखना एक चेतावनीपूर्ण सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले जीवन में होने वाले विश्वासघात की ओर इशारा करता है। सपने में किसी बकरी को मारना एक अशुभ सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले जीवन में होने वाली मानसिक अशांति की ओर इशारा करता है। दोस्तों, सपने में आप किसी बकरी को घर के अंदर बंधी हुई यानी पालतू जानवर के रूप में देखते हैं तो यह सपना आपके लिए एक शुभ संकेत माना जाता है। यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है कि आने वाले दिनों में आपके घर में कोई खुशियां आने वाली हैं। इसके साथ ही सपने में बकरी का सींग देखना एक शुभ सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले जीवन में मिलने वाली सफलता की ओर संकेत करता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को कोर्ट कचहरी में जीत मिलती है और साथ ही जो धन रुका हुआ था वह धन भी प्राप्त होता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को माता दुर्गा की उपासना करनी चाहिए ताकि सपने के अच्छे प्रभावों को बढ़ाया जा सके। सपने में आप देखते हैं कि आप जमीन पर खड़े हैं और आपके सामने एक चट्टान पर एक सफेद बकरी खड़ी हुई है तो यह सपना सौभाग्यशाली सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपको बहुत अधिक धन लाभ होने वाला है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को माता संतोषी की पूजा करनी चाहिए और शुक्रवार के दिन गुड़ का दान करना चाहिए ताकि सपने के अच्छे प्रभावों को बढ़ाया जा सके। सपने में अपने आप को बकरी की सवारी करते हुए देखना एक अशुभ सपना माना जाता है। दरअसल यह सपना एक दुर्भाग्यपूर्ण सपना माना जाता है और यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपको बहुत अधिक धन की हानि होने वाली है। साथ ही ऐसा सपना किसी होने वाली बड़ी दुर्घटना की ओर भी इशारा करता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को भगवान हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। पर आप सपने में किसी अनजान व्यक्ति को बकरी की सवारी करते हुए देखते हैं तो यह एक शुभ सपना माना जाता है। यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपके दुश्मन परास्त होने वाले हैं। दोस्तों, सपने में आप देखते हैं कि आप किसी सुनसान गली में से कहीं जा रहे हैं और अचानक एक बड़ा सा बकरा आपके सामने आ जाता है और आपके सामने आकर आपको एक जोर से टक्कर मार देता है तो यह एक अशुभ सपना माना जाता है और यह सपना आने वाले हानि की ओर संकेत करता है। ऐसा सपना देखने वाले व्यक्ति को आने वाले कुछ दिन किसी भी व्यक्ति को उधार देने से बचना चाहिए।
सपने में किसी बकरी की बलि होते हुए देखना एक शुभ संकेत माना जाता है और यह सपना राजनीति में मिलने वाली बड़ी जीत की ओर संकेत करता है। साथ ही यह भी माना जाता है कि ऐसा सपना देखने वाला व्यक्ति राजयोग का सुख पाता है। पर दोस्तों, सपने में बकरे के बच्चे की बलि देना अशुभ सपना माना जाता है और सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपको पेट से संबंधित बीमारियां हो सकती हैं। अगर आपको अभी तक आए सपने में से कोई अलग सपना आया है या सपनों के बारे में आपका कोई प्रश्न है या कोई विशेष सपना आया है तो आप हमें नीचे कमेंट में बता सकते हैं, जिससे हम रिसर्च करके उसका वीडियो आपके लिए बना सकें। हमारा वादा है कि हम आपके सपने पर पूरे अध्ययन और विश्लेषण के बाद वीडियो जरूर लेकर आएंगे। ये देखिए उन सभी किताबों का भंडार जिनसे हम आपके सामने प्रूफ और विश्लेषण के साथ सही और पूरी तरह से सटीक जानकारी लेकर आते हैं। और कृपया कर ऐसे चैनल से सावधान रहें जो व्यूज़ के चक्कर में गलत जानकारी दे रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि सभी लोगों तक सही जानकारी पहुंच सके। धन्यवाद।